अब एक ही घर के दो दो सगे बेटे और वो भी 24-25 की एज में एक साथ चले गए और उनकी माँ बाप पर क्या बीतती होगी, चाहे एक हो चाहे दो हो, बहुत दुख होता है। नमस्कार दोस्तों, लोग को स्किप मत करिएगा, लास्ट तक जरूर देखेगा। आपको एक ऐसी घटना के बारे में बताने जा रहे हैं, यह सुनकर आपका दिल ज़रूर दहल जाएगा। ये घटना उत्तर प्रदेश के ज़िला संत कबीर नगर के साखी गांव की है, जिसमें nadi me nhate वक्त तीन युवकों की मौके पर ही मृत्यु हो गई, जिनकी एज लगभग 15 से 25 साल के बीच बताई जा रही है। दोस्तों, ये घटना हमारे ही आसपास के है, इसीलिए हम जिस जिस हिसाब से महसूस कर रहे हैं, आप लोग भी उस उस लेवल से महसूस करने की कोशिश करिए। ये घटना साखी गांव के पास की है, जहां गांव के पास में है कुआनो नाम की नदी है, जिसमें उसी गांव के ही चार नौजवान और बाकी रिश्तेदारी से रिलेशन में आए हुए दो नौजवानों ने नहाने का प्लान बनाया। क्योंकि इस समय नदियों में पानी छोड़ा जा रहा है और नदियों में पानी का लेवल बहुत ज़्यादा है और जो कि नहाने के योग्य नहीं है, फिर भी उन लोगों ने ये रिस्क लिया। और दोस्तों, सूत्रों के हवाले भी पता चला है कि उनको घर वालों ने ये मना किया था कि आप लोग मत जाइए वहाँ पर, लेकिन उन लोगों ने ये बात नहीं मानी और नहाने के लिए चले गए। दोस्तों, पहली गलती ये थी कि उन्होंने अपने घर वालों की बात नहीं मानी, जो कि नहाने निकल पड़े। और जिसमें से बताया जा रहा है कि उनके घर वालों ने कुछ ऐसे स्वप्न भी देखे थे, मना किया था कि आप लोग मत जाइए और हमने बुरा स्वप्न देखा है। दोस्तों, दूसरी गलती ये रही कि वो नहाने गए और उन्होंने बाइक खड़ी करके जब नहाना चालू किया तो वो nadi me nhate nhate काफ़ी दूर तक चले गए, लगभग ढाई किलोमीटर तक बताया जा रहा है टहलते टहलते चले गए। दोस्तों, ये उनकी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी, जो कि इस समय नदियों का लेवल इतना ज़्यादा बढ़ रहा है और जब नदी सूखी होती है तो कौन कहाँ खनाई करता है यह भी किसी को पता नहीं होता है। तो अचानक वो सारे लोग डूबने लगे, जिसमें एक ही घर के दो जो दो सगे भाई थे और बाकी अलग-अलग दो गांव के थे, दो रिलेशन में आए थे, इसमें कि छः लोग डूबने लगे। किसी तरह से दो लोग बचे और तीसरा जो था वो इस चक्कर में डूबा क्योंकि उसका भाई डूब रहा था। दोस्तों, ती, तीसरा लड़का जो है वो पास में आ गया था, लेकिन देखा गांव का एक अलग लड़का और उसका भाई डूब रहा है, उसको बचाने के चक्कर में वो तीनों डूबकर मारे गए, जिनकी लाश की खोजबीन चल रही थी, इसमें कि एक लोगों का पता चला है, बाकी दो लोगों का पार्थिव शरीर भी नहीं मिला। और हम इनके घर वालों के कुछ आपको वीडियो शेयर कर रहे हैं, तो आप लोग ये समझ सकते हैं कि उनको घर वालों पर क्या बीत रही होगी। तो हम तो यही सजेस्ट करेंगे कि जिसके पास भी, जिनके गांव के आसपास नदी नाले हैं, तालाब हैं, वहाँ पर आप लोग जाने से इस समय बचिए। इस समय बारिश का मौसम चल रहा है।
सभी नौजवानों से हम यही दुआ करेंगे कि मतलब जहाँ रहें सेफ रहें और सभी गार्ड माँ बाप से ही निवेदन है कि अपने बच्चों को समझाएं और किसी ऐसी जगह ना जाने दें जैसे ऐसी घटना से बचा जा सके। तो ये बहुत ही दर्दनाक घटना है। अब एक ही घर के दो दो सगे बेटे और वो भी चौबीस पच्चीस की एज में एक साथ चले गए और उनकी माँ बाप पर क्या बीतती होगी, चाहे एक हो चाहे दो हो, बहुत दुख होता है। अब आप ये समझ ही सकते हैं। तो आपको कैसा लगा कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।